अलो दोस्तों देखिए एक ब्लास्टिक का कप है जो मुझे किसी सामान के साथ फ्री में मिला था तो आज हम इसी से अपने घर को सुन्दर बनाएंगे इससे हम बनाएंगे कुछ डेकुरेटिव आइटम यह ग्रीन कलर लिया है मैंने यह फैब्रिक कलर है आप इसे और कर सकत है मार्केट से या आजकल सभी के घरों में होता है तो आप इसमें से कोई भी कलर यूज कर सकते हैं मैंने ग्रीन कलर यूज किया है आप ग्रीन कलर लेकर इस कप को डेकुरेट कर लिजे आप चाहें तो फ्लार भी बना सकते हैं या फिर जो आपको पसंद हो आप बना सकते ह मैं ग्रीन प्लांट्स बना रही हूं इस पे और यह बहुत ही सुन्दर लग रहा है क्योंकि ब्लैक कलर के उपर ग्रीन कलर बहुत ही सुन्दर उभर कर आता है तो आप देख सकते हैं इस तरह से इसको कलर कर लेंगे प्लास्टिक का कप चाय पीने के लिए बहुत ही हानिका रख है गरम कोई भी सामान अगर आप प्लास्टिक के बर्तन में खाते हैं तो वह नुकसान करता है इसलिए मैंने इसे डेकुरेटिव आइटम बनाने के लिए सिलेक्ट कर लिया इस तरह से दोनों कप को कलर कर सुखने के लिए रख देंगे यह देखिए यह क्ले मैंने ओर्डर किया है अब हम इस क्ले से इसको सजाएंगे मैंने रेट कलर और पिंग कलर लिया है रेट कलर और यलो कलर लिया है आप चाहे तो अपने पसंद के कलर ले सकते हैं इस कलर को लेकर खले को आप रोल कर लिजे रोल करने के बाद इसके छोटे छोटे गोले बना लिजे इस तरह से देखिए आप छोटे छोटे गोले बना लेंगे इस तरह से यह लोग लेकर उसके भी छोटे-छोटे गोले बना लेंगे क्योंकि क्ले बहुत ही सौफ्ट होता है तो यह थोड़ा सा आपको आराम से करना होगा और यह बारिक काम है तो आराम से आप इसको बना लें गोले-गोले करने के बाद फिर हम इसको इस गप पर सजाएंगे नहों कि भी करीब तो हमेशा पास था किसा जनम भी देखता मैं तेरा रास्ता जो भी है सब मेरा तेरे हावाले कर दिया इस तरह से जब हमारे कोले बन जाएंगे तो हम उसको टूल की मदद से उसमें बीच में थोड़ा सा गैप बनाके इस तरह से गप में लगाएंगे इस तरह से आपको इसको बहुत ही ध्यान से करना है क्योंकि ये खले बहुत ही साफ्ट होता है तो इसका सेप नहीं भी घड़ना चाहिए और अगर ये circle से अगर ये आप जब भी इसको लगाएंगे cup में तो इसका circle बना रहाना चाहिए अगर इसका circle ख्राब हो गया तो ये देखने में सुन्दर ने लगेगा और इस तरह से red, फिर yellow, फिर red और फिर yellow ऐसे करके हम सारे गोले अपने इस पॉट पे लगा लेंगे जब भी आप पॉट पे लगाते हैं कुछ भी तो आपको ध्यान रखना है कि आप उसको उसकी सेप नभी करने पाए और ऐसे करके हम दोनों पॉट तयार कर लेंगे देखे एक पॉट तयार हो गया हमारा अब हम दूसरा बना रहे हैं दूसरे पॉट में भी सेम ऐसे ही करते हुए गोले बनाएंगे गोले बनाकर उसको टूल से कट करके कट करने के बाद कप के उपर लगा लेंगे इस तरह से द कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि इस तरह एंजुआ करते हुए आप कोई भी काम करेंगे जो आपकी होबी है या जो आपको पसंद है तो आपको बहुत ही मजा आएगा और अच्छा लगेगा तो मुझे सिंग पसंद है इसलिए मैं गुन-गुनाते हुए अपने आर्ट का काम करती हूँ कि आप देखे अब इसमें हम थोड़ी सी मिट्टी डालेंगे मैं इसमें ग्रीन प्लांट लगा रहे हूं मतलब नैच्रल प्लांट लगा रही हूं आप चाहें तो इसमें आर्टिफिस्यल फलार्स भी लगा सकते हैं और घर के अंदर इसको डेकूरेट कर सकते हैं मैं इसे बाहर पोर्ट में लगाऊंगी तो इसलिए मैंने इसमें मिट्टी डालने के बाद प्लांट लगाया है ताकि उसे धूप लगती रहे और इस तरह से आप चार चार चमच पांच पांच मिट्टी डालने के बाद उसको बराबर कर लेंगे और फिर इसमें प्लांट ल अगर िडाit हैं लिए लगा तो आप इसे घर के चो रूम में सजा सकते हैं और अल्मीरा में सवेखते हैं लेकिन इस न that bet종 कि मैंने घ्रिन बन लगा रहे हूं जो लगा हैं। तो जो चोड़ा सा पानी डालूंगी थाकि प्लान्ट हमारा जीविद रहे और ग्रोग करें कि निजिल प्राइट लगा सकते हैं यह फिर अफ्लार्ट लगा सकते हूं यही मेरे पास पड़ा हुआ था दीवाली में मैंने खरिदा था तो इसको भी डेकॉरेट कर Bubble गें डेकॉरेट करने के बाद इसको हम इसके साथ अटेज करके सजाएंगे जैसे देखे इसमें कुछ खाचे बने हुए हैं तो उसको मैंने कलर कर लिया है कलर करने के बाद ये और सुन्दर लग रहा है इस तरह से डॉट डॉट बना देंगे जहां भी आपको लगे कि इसकी सुन्दरता बढ़ाई जा सकती है वहां हमने इसको कलर कर दिया कलर करने के बाद ये और भी सुन्दर हो गया है एक्शली इसमें आप दिया जला सकते हैं अभी मैं आपको इसको सजा के दिखाऊंगे पिछले वीडियो में हमने इस तरह से ये पोर्षन सजाया था और आज हम इसके उपर वाला पोर्षन सजाएंगे देखे सबसे पहले इस पॉर्ट को रख दिया जिसमें हम दिया जला सकते हैं और आप ये हमारा छोटा छोटा साब बाधा जो आप ये मैंने त्यार किया है ये सजा देंगे आप देखे कितना खुबसूरत लग रहा है ये पूरा पोर्षन घर का पिछले वीडियो में नीचे का पोर्षन सजाया था हमने और आप उपर का सजा लिया इस तरह